आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
तो क्वेश्चन कह रहा है कि under the spout of overflow jar place a measuring cylinder, right. एक over flow jar है, सही बात है। उसके नीचे कह रहा है क्वेश्चन कि एक मेजरिंग cylinder फ्लो करो। ये हमारा over flow jar है। उसके बाद क्वेश्चन क्या कह रहा है कि gently lower a stone in the overflow jar, right. हम जेंटली एक स्टोन जो है इसमें लोअर करेंगे। उसके बाद क्या कह रहा है question, the stone displaces water which flows out from the spout into the measuring cylinder. कुछ पानी निकल के इस over flow jar में आएगा जब हम इसमें स्टोन डालेंगे, राइट। ये इस मेजरिंग cylinder में आ गया है। उसके बाद कह रहा है question, the reading of the overflow jar is 12 M L, then the volume of stone is. ये जो पानी गिरा मेजरिंग cylinder में क्या रीडिंग दिखा रहा है, 12 एम एल। तो हमें बताना है कि स्टोन का वॉल्यूम क्या है। अब जो पानी नीचे गिरा है वो पानी किसने डिस्प्लेस किया है, स्टोन ने। तो स्टोन की वॉल्यूम क्या हुई, ये जो डिस्प्लेस्ड पानी मेजरिंग cylinder में गिरा है इसके बराबर, राइट। तो आंसर है हमारा 12 एम एल में, लेकिन ये ऑप्शंस मीटर क्यूब में, तो हम 12 एम एल को कन्वर्ट कर लेते हैं। सही बात है। हमें पता है एक कोरिलेशन की एक एम एल एक सेंटीमीटर क्यूब के बराबर होता है, करेक्ट। तो इस कन्वर्जन को यूज करते हुए 12 एम एल किसके, 12 सेंटीमीटर क्यूब के बराबर हुआ, राइट। अब हमें पता है ये कन्वर्जन की एक मीटर में कितने सेंटीमीटर्स होते हैं, 100 सेंटीमीटर्स, राइट। तो अगर हमें 12 सेंटीमीटर क्यूब को मीटर क्यूब में करना तो हम क्या करेंगे, 12 को 100 के क्यूब से डिवाइड कर देंगे, राइट। तो ये 100 क्यूब मीटर स्क्वायर, इसको जब हम सिंप्लीफाई करके लिखेंगे तो क्या आएगा, 12 into ten raise to power minus six या one point two into ten raise to power minus five metre cube, सही है। तो हमारा जो आंसर हुआ इस क्वेश्चन का वो क्या हुआ, option B.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।